हेलो दोस्तों, आप भी एक 5G phone use करते हो। तो बहुत सारे दोस्तों एंड्रॉयड यूज़र हैं जो 5G phone use करते हैं, लेकिन उनके फ़ोन में दोस्तों 5G जो network है वो बार बार आता जाता है, बार बार 4G 5G 4G 5G ऐसा होता है। तो दोस्तों बहुत परेशान हो गए हैं, बहुत सारा सेटिंग्स को अप्लाई कर लिया, फिर भी दोस्तों उनके फ़ोन में 5G जो है वो ढंग से काम नहीं करता है। तो इसी के बारे में दोस्तों आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मेरा फ़ोन दोस्तों 5G phone है, लेकिन यहाँ पे आप दोस्तों नेट देख सकते हो, मेरा जो है 4G चल रहा है। आपको मैं एक बार दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ जो दोस्तों देख रहे हो और नेट जो है 4G चल रहा है, 5G नहीं चल रहा है। तो क्या दोस्तों ऐसा सेटिंग को अप्लाई करना है जिससे मेरे फ़ोन में जो है 5G enable हो जाए। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कौन सा है वो ट्रिक। तो वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो knowledge guruji. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि मेरे फ़ोन में यहाँ देख लीजिए 4G चल रहा है, लेकिन मेरा फ़ोन जो है वो दोस्तों 5G phone है, 4G नहीं है। और मैंने दोस्तों कोई भी सेटिंग्स पे छेड़छाड़ नहीं किया है। आपको मैं एक बार सेटिंग्स भी दिखा देता हूँ दोस्तों कि मैंने कहीं भी 4G पे कनेक्ट नहीं किया है, डायरेक्ट मेरा जो है 5G पे ही चल रहा है। एक बार दोस्तों मैं आपको सेटिंग चेक करा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए network जो टाइप है मेरा, यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए 5G पे ही कनेक्ट है, 4G पे नहीं है। तो क्या ऐसा दोस्तों ट्रिक अप्लाई करना है जिससे दोस्तों इस फ़ोन में या फिर आपका जो फ़ोन है दोस्तों आपके 5G phone में 4G जो है हट के 5G enable हो जाए। तो, तो छोटा सा दोस्तों एक ट्रिक है, ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करना है, सिर्फ दोस्तों आपको छोटा सा एक ट्रिक अप्लाई करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपके सामने ही दोस्तों यहाँ पे 4G से डायरेक्ट 5G पे इनेबल मैं करके दिखाऊंगा। कहीं से वीडियो दोस्तों मैं कट नहीं करूँगा, आपके सामने ही दोस्तों 5G हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपके इस फ़ोन में जो 5G phone है उसमें दोस्तों आपको दो jio का सिम यूज़ करना है, पहले नंबर पे एंड दूसरे नंबर पे दो jio का सिम यूज़ करना है। या फिर दोस्तों आपके पास दो jio का सिम नहीं है तो एक jio यूज़ करिए, या फिर कोई भी सिम दोस्तों आपको यूज़ करना है, मतलब दो सिम आपको यूज़ करना है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करना है। नीचे करने के बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पे मोबाइल डेटा लिखा हुआ है, ध्यान से दोस्तों समझिएगा एंड देखिएगा दोस्तों वीडियो को। तो आपको यहाँ पे जो मोबाइल डेटा लिखा हुआ है, आपको सिंपली सा दोस्तों ये जो एरो का निशान है इस पर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपको दो ऑप्शन खुल के आ जाएंगे, सिम वन एंड सिम टू। तो आपको दोस्तों क्या करना है, पहले बार आपको यहाँ पे सिम टू पे क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपका जो मोबाइल डेटा वो सिम टू पे कन्वर्ट हो जाएगा। फिर वापस से दोस्तों आपको सिम वन पे आपको डेटा को कन्वर्ट करके और यहाँ से दोस्तों आपको स्लाइड करके हटा देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे 4G की जगह आपके सामने ही 5G जो internet है वो मेरा इनेबल हो गया। मैं आपको पास से एक बार दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए जो 4G चल रहा था अब यहाँ पे 5G चलने लगा है। कहीं से दोस्तों मैंने कोई भी वीडियो कट what नहीं किया है, आपके सामने ही जो भी है वो सब मैं दिखाया हूँ दोस्तों।
यही सेटिंग बस दोस्तों आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। फिर दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों सॉल्व हो जाएगा। 4G से दोस्तों आपका 5G इनेबल हो जाएगा। बस ये छोटा सा एक ट्रिक है, आप दोस्तों अपने फ़ोन में अप्लाई कर सकते हो। कोई भी दोस्तों सेटिंग्स वगैरह नहीं करना है, सिर्फ यही एक ट्रिक अप्लाई करना है। अगर बाय द वे दोस्तों आपका फिर से यहाँ पे internet जो है 5G से 4G हो जाता है तो फिर दोस्तों आपको यही ट्रिक अप्लाई करना है। मोबाइल डेटा में जाके सिम टू पे करके फिर वापस जो दोस्तों आपको सिम वन पे इनेबल कर देना है। फिर दोस्तों आपका 5G जो है इनेबल हो जाएगा। तो यही था दोस्तों वीडियो। तो आई होप दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो दोस्तों पसंद है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।